हेलो स्टूडेंट्स, आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब चैनल पर। और आज हम लोग बात करने वाले हैं कार्य पत्रिका नंबर चौदह के बारे में। तिथि क्या है? दो नौ दो हज़ार इक्कीस, विज्ञान विषय की है और कक्षा सात की है। यहाँ पर आपको अपना नेम लिखना है, यहाँ अपनी कक्षा अध्यापिका का नेम लिखना है। चलिए देखते हैं स्टूडेंट्स इसमें क्या दिया गया है। पर उसके पहले मैं आपको बता दूं कि लास्ट वीक के जो विनर्स थे उनका अनाउंसमेंट कर दिया गया और दो विनर उसमें निकले थे और दोनों ही बच्चों को हमने क्या करा, गिफ्ट भी पार्सल कर दिया है। इस वीक भी बच्चों क्या है, जो आपका कॉन्टेस्ट है वो ऑन है। उसमें आपको करना क्या है, वीडियो को लाइक करना है, चैनल को सब्सक्राइब करना है, कमेंट करना है और ज़्यादा से ज़्यादा क्या है फुल वीडियो को वॉच करने का प्रयास करना है। और बच्चों आप सभी को एक बार बता दें, इसका जो विनर है इस बार भी संडे को अनाउंस किया जाएगा और उसे भी क्या है गिफ्ट पार्सल किया जाएगा। ठीक है, चलिए देखते हैं इसमें क्या दिया गया। इसमें बोला गया प्राणियों में पोषण, घास खाने वाले जंतुओं में पाचन जो है, जो घास खाने वाले जंतु होते हैं उनमें क्या होता है, पाचन होता है। तो जंतु पोषण में सम्मिलित है। देखिए जंतु पोषण में क्या क्या पोषण आवश्यकताएं, भोजन अंतर्ग्रहण की विधि, पचित भोजन का उपयोग। तो बच्चों जंतु पोषण में तीन चीज़ें आती हैं, पोषण आवश्यकताएं, भोजन अंतर्ग्रहण की विधि, पचित भोजन का प्रयोग। आगे देखो, क्या आप जानते हैं पोषण एक जटिल प्रक्रिया है। जो पोषण प्राप्त करना क्या है, एक बहुत ही जटिल प्रक्रिया है। इसके अंतर्गत क्या आती है, अंतर्ग्रहण करना आता है, पाचन आता है, अवशोषण आता है, फिर स्वर्गीकरण आता है और इसके बाद क्या आता है, निष्कासन शामिल है। यानी कि पांच चीज़ें इसके अंदर आती हैं और इन पांचों चीज़ों में से कोई भी एक चीज़ अगर ना हो तो पोषण पूर्ण रूप से क्या है, वह प्रक्रिया कंप्लीट नहीं होती है। फिर इसके बाद देखिए रुमथी या रूमिनेंट क्या होता है, तो भैंस, गाय एवं हिरण जैसे घास खाने वाले जंतु रुमथी कहलाते हैं। वह पत्तियों का अंतर्ग्रहण तीव्रता से कर कर उन्हें निगल लेते हैं और कुछ अंतराल के बाद भोजन को पुनः मुख में आता है और वो पशु धीरे धीरे उसकी जुगली करते हुए चबाते हैं। ठीक है, यानी कि जो जंतु होते हैं, जो पशु होते हैं, वो क्या होते हैं, रुमथी कहलाते हैं या रूमिनेंट कहलाते हैं। इसका क्या कारण है, इसका कारण यह है कि वो अगर पत्तियां या घास कुछ है जो भी उन्हें अगर भोजन ज़्यादा दे दिया जाए तो वो ज़्यादा ज़्यादा जल्दी जल्दी खा लेंगे, उसके बाद उसको धीरे धीरे चबाकर क्या है पचा लेते हैं। इसके बाद क्या है बच्चों, देखिए आगे इसमें बोला गया है मानव के पाचन तंत्र, इसमें मुख गुहा, ठीक है, कौन कौन से पाचन तंत्र होते हैं, मुख गुहा होता है, ठीक है, और आमाशय होता है, क्षुद्रांत होता है, बृहदंत्र होता है, ठीक है, जो क्या है मानव के मलाशय में समाप्त हो जाता है तथा इसके बाद क्या आता है बच्चों, इसके बाद आता है गुहा सम्मिलित होता है, ठीक है। यानी कि बृहदंत में क्या होता है, मलाशय में भोजन जो है समाप्त हो जाता है। उसके बाद क्या आता है, उसके बाद गुद-, गुदा आता है, ठीक है। उसके बाद देखिए नीचे प्रश्न पहला क्या दिया गया बच्चों, नीचे दिए गए मानव तंत्र के चित्र के किन्हीं पांच भागों के नाम लिखिए। आपको कोई पांच भाग दिए गए उसके नाम लिखना है। तो पहला भाग आप उसका नाम लिख लो बच्चों, क्या हो जाएगा, पहले भाग का नाम लिखो अमाशय। क्या लिखो, अमाशय। तो ये भाग है क्या आपका, ये है बच्चों अमाशय का, ठीक है। इसको लिख लो अमाशय। अगर ये स्पेलिंग आपको बच्चों समझ में ना आए तो आप सभी क्या करो, मैं बता रहा हूँ ये स्पेलिंग जो है आपकी अमाशय हो जाएगा, ठीक है। तो इसके बाद क्या लिखोगे बच्चों, मुख गुहिका, ठीक है। क्या लिखोगे, मुख गुहिका लिखो यहाँ पर। ये जो हो जाएगा आपका ये भाग, ये क्या है, ये हो जाएगा मुख गुहिका, ठीक है। तो मुख गुहिका, अगर स्पेलिंग आपको ना समझ में आए बच्चों तो आप क्या करना, यहाँ से लिख लेना, ठीक है, मुख गुहिका, ठीक है, अभी जो बताया। इसके बाद देखो अगला बच्चों क्या हो जाएगा, अगला हो जाएगा क्षुद्रंत, ठीक है। क्या हो जाएगा, क्षुद्रंत यानी छोटी आँख। ये आपका क्या हो जाएगा बच्चों भाग, ये कहला दे, कहा जाएगा क्षुद्रंत। क्या कहा जाएगा, क्षुद्रंत, ठीक है। और इसके बाद ये जो हो जाएगा ये क्या कहलाएगा बच्चों, ये देखो क्षुद्रंत की अगर स्पेलिंग बच्चों ना समझ में आए तो ये देखो लिखिए, ठीक है। और इसके बाद क्या है, बृहदंत्र, ठीक है, क्या हो जाएगा, बृहदंत्र। तो ये भाग कौन सा हो जाएगा बच्चों, ये कहलाएगा, इसको चलिए थोड़ा सा बड़ा कर लेते हैं, ठीक है, फिर लिखते हैं। ये वाला हो जाएगा बच्चों बृहदंत्र, ठीक। और इसके बाद एक बच्चों भाग और आपका बच जाता है, ठीक है, जिसे क्या लिख सकते हैं आप, गुदा लिख सकते हैं, ठीक है। वो कौन सा हो जाएगा बच्चों, ये भाग हो जाएगा, ठीक है, ये वाला, इसे क्या बोलेंगे, इसे बोलेंगे गुदा, ठीक है। तो इसे आप क्या कर लेंगे, पूरी तरीके से लिख लेंगे ये, ये भाग। इसके बाद देखिए इसमें क्या बोला गया है, मनुष्य पोषण के चार मुख्य चरण कौन से हैं। मनुष्य के जो पोषण के हैं चार मुख्य चरण लिखिए, ठीक है। तो चार मुख्य चरण कौन से हो जाएंगे बच्चों, तो आप पहला लिखेंगे अंतर्ग्रहण, ठीक है, फिर दूसरा पाचन, फिर अवशोषण, फिर उसके बाद क्या हो जाएगा निष्कासन, ठीक है। पन-, अंतर्ग्रहण, पाचन, अवशोषण, निष्कासन, ठीक है, ये चार क्या हो जाएंगे, मुख्य हो जाएंगे, ठीक है। तो ये उत्तर नंबर दो के रूप में आप क्या कर लोगे बच्चों, लिख लोगे, ठीक है। ये क्या करोगे, उत्तर नंबर दो के रूप में लिख लोगे। आगे आपकी ये वाली कार्यपत्रिका क्या होती है, समाप्त होती है बच्चों यहीं पर। आपको वीडियो कैसी लगी कमेंट कर कर बताना, वीडियो लाइक करना, चैनल सब्सक्राइब करना, और कॉन्टेस्ट में अगर पार्टिसिपेट करना चाहते हो तो कर सकते हो बच्चों। और संडे को उसका विनर क्या है अनाउंस होगा और उसे गिफ्ट भी दिया जाएगा। धन्यवाद बच्चों।